अब दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा यह की काश तो इसको कैसे तियार किया गया यह कब तक इसकी प्रोटेक्शन आ जाएगी हमारा साम मुझूद है डाक्टर कैसर अबास साथ असिस्ट्ट डेक्टर हार्टिकल से इसे जानते हैं यह हमारा प्रोजेक्ट है अपना अध अरफ हरी साथ यह मौजाज शेरगड़ के अंदर यह हमने लगवाई है यह मेडिसिनल प्लांट में इसी बहुत अहुत है यह इसका जो आईल है यह बहुत अच्छा हमारा कुकिंग आईल के तोर पे इसके लिए यह जो आईल को कम करते हैं बलड प्रेशर शुगर जैसी ब यह हमारे लोग पुराने बुजूरे के भी खाते थे यह जूड़ों के दर्द के लिए बहुत अच्छी चीज़ है आज कल भी हम अगर इनका इनको इस्तमाल करें यह सरदियों के अंदर हम खा सकते हैं इसके लड़ू बनाके तो माशाला बड़े मज़दार भी होते हैं औ तो यह जो चीज़ें हैं यह अगर हम लगाएं और इनको काश करें तो यह हमें मुनाफ़ा के साथ साथ हमारी सिहत भी बहुत अच्छी मतलब इलसी जो है यह तकरीबान हमारे दस एक मन फी एकड़ पैदावार आ जाती है तो तकरीबान यह च्छे हजार से लेके बारह हज मन तक इसका रेट है और आट दस मन आ जाए तो तकरीबान यह सतर हजार के अगर थोड़ी से हमें ना ज्यादा कर ले तो यह पंद्रा मन तक भी आ सकती है तो इसका इतना खर्चा नहीं है यह तकरीबान जी च्छे किलो भीज है एकड़ का तो डेड़ सो दो सो रुपए ए एकड़ किलो के हिसाब से बीज लगता है तो छे किलो का हजार रुपए बीज को गया और इसी तरह इसमें कोई आदी बोरी हम प्रोटाश डलवा देते हैं और एक बोरी नेट्रोफास डलवा के यह तकरीबान आट दस हजार रुपए का खर्चा और माशाला इसकी आमदनी भी डबल है और उसकी भी हमाएं जो प्रोफिट है वो तकरीबान लाख रुपए एकड़ बामुशकल पहुंचता है लेकिन यह अराम से इसका लाख रुपए एकड़ तक हम जो है कमा सकते हैं शुक्रादक साब थैंक यू अलाफिज